नमस्कार किसान भाइयों, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे एक नवीनतम एवं ऑल इन वन कीटनाशक longstar के बारे में। longstar कौन कौन सी फसलों में उपयोगी है तथा यह कौन कौन से कीटों को नियंत्रित करता है, साथ ही साथ इसका डोज, कीमत इत्यादि सभी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। बात करें longstar की रासायनिक संरचना की, तो इसमें Thiamethoxam बारह दशमलव छः प्रतिशत तथा Lambdacyhalothrin नौ दशमलव पाँच प्रतिशत ZC फार्मूलेशन में उपस्थित रहता है। ZC फार्मूलेशन SC व CS फार्मूलेशन का मिश्रण होता है। साथ ही साथ यह सिस्टेमिक कीटनाशक होने की वजह से फसलों में छिड़काव के बाद जड़ों एवं पत्तों के द्वारा तेज़ी से अवशोषित कर लिया जाता है। longstar का प्रयोग कपास, मिर्च, मूंगफली, सोयाबीन, टमाटर, मक्का एवं चाय की फसल में किया जाता है। longstar का उपयोग white fly, jassid, aphid, thrips, cotton के bollworm, shoot fly, stem borer, leaf hopper, साथ ही साथ सोयाबीन के गर्डल बीटल एवं चाय के टी बग के प्रभावी नियंत्रण के लिए किया जाता है। कीट नियंत्रण के साथ साथ longstar फसलों में ब्रांचिंग तथा शाइनिंग को बढ़ाकर फूलों की संख्या बढ़ाता है, जिससे कि फसल के उत्पादन में बढ़ोतरी होती है। बात करते हैं longstar के उपयुक्त डोज की, तो सभी फसलों में इसका उपयोग अलग-अलग मात्रा में किया जाता है। सबसे पहले बात करते हैं कपास की। कपास में इसका उपयोग 200 एम एल प्रति 500 लीटर पानी में एक एकड़ के लिए किया जाता है। मिर्च, मूंगफली एवं चाय की फसल में 500 लीटर पानी में 150 एम एल longstar एक एकड़ के लिए पर्याप्त रहेगा। इसके अलावा सोयाबीन, मक्का एवं टमाटर की फसल में 500 लीटर पानी में 125 एम एल longstar एक एकड़ खेत के लिए पर्याप्त रहेगा। longstar के 500 एम एल पैक की कीमत 1200 से 1400 रुपये के बीच रहती है। longstar का पहला स्प्रे कीट लगने की प्रारंभिक अवस्था में करना चाहिए। साथ ही साथ पहले स्प्रे के 10 से 15 दिन के बाद इसका दूसरा स्प्रे करना काफ़ी फ़ायदेमंद रहेगा। यह कीटनाशक छिड़काव के बाद कीटों पर जल्दी से नॉकडाउन क्रिया करके ज़्यादा समय तक असरकारक रहता है। longstar के छिड़काव के 2 से 3 घंटे के बाद अगर बारिश भी हो जाती है तो भी इसका असर कायम रहता है। यह फसलों में फूलों की संख्या बढ़ाकर फसलों की शाखाओं एवं हरियाली को बढ़ाता है।